नमस्कार दोस्तों, आओ सीखें चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं सिंगल कलर का ये खूबसूरत सा डिज़ाइन लाई हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और आप इसे किसी भी प्रोजेक्ट में बना सकते हैं, चाहे जेंट्स स्वेटर में, लेडीज़ cardigan में, जैकेट में, कोटी में, श्रग में, स्टॉल में, शॉल में, बच्चों के स्वेटर में, कैप में, हैट में, किसी भी प्रोजेक्ट में बनाएंगे ये सब में बहुत ही अच्छा लगेगा। इसे बनाने के लिए हमें चार के मल्टीपल फंदे चाहिए और तीन फंदा एक्स्ट्रा। तो चलिए फ्रेंड्स, हम डिज़ाइन बनाते हैं। तो मैंने सिलाई में पंद्रह फंदे डाले हैं, बारह और तीन, पंद्रह फंदे डाले हैं। और ये पहली लाइन में हम सभी फंदों को सीधा बुन लेंगे। अगर आपको अपने प्रोजेक्ट में फंदे बढ़ाने हो तो आप इस लाइन में फंदे बढ़ा सकते हैं। तो पहली लाइन में हम सभी फंदों को सीधा बुन लेंगे। अब हम आ जाते हैं रॉन्ग साइड में और ये डिज़ाइन का पहला लाइन है। तो पहले फंदे को हम स्लिप कर लेंगे, फिर दो फंदों को हम उल्टा बुनेंगे, एक, दो। अब नेक्स्ट फंदों को, को बुनने से पहले हम ऊन को सिलाई में चढ़ाकर वापस अपनी तरफ लाएंगे, अगले फंदे को उल्टा बुनेंगे। अब फिर ऊन को सिलाई में घुमाकर वापस अपनी तरफ लाया और तीन फंदों को उल्टा बुनेंगे, दो, तीन। अब नेक्स्ट फंदे को बुनने से पहले सिलाई में ऊन को चढ़ाकर वापस अपनी तरफ लाएंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर ऊन को चढ़ाकर वापस अपनी तरफ लाएंगे और फिर तीन फंदा उल्टा बुनेंगे, एक, दो, तीन। अब अगला फंदा बुनना है तो ऊन को सिलाई में चढ़ाकर वापस अपनी तरफ लाएंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर ऊन को चढ़ाकर वापस अपनी तरफ लाएंगे और फिर लास्ट में तीन फंदे हैं, तीनों को हम उल्टा बुन लेंगे। तो इस तरह हमारा पहला लाइन कंप्लीट होता है। और अब हम आ जाते हैं सामने की तरफ। ये डिज़ाइन का दूसरा लाइन है। पहला फंदा स्लिप किया, फिर अगले फंदे को सीधा बुना। अब देखिए, एक ये चढ़ाया हुआ फंदा जो हमने इसे गिरा देंगे, नेक्स्ट फंदा लेंगे, फिर चढ़ाया हुआ फंदा है इसे गिरा देंगे और अगला फंदा लेंगे। तो ये देखिए तीन फंदे हो गए। तीनों को हम एक साथ लेंगे और बैक लूप से तीनों को एक साथ लिया, बैक लूप से एक सीधा फंदा बनाएंगे, फिर ऊन को चढ़ाकर अपनी तरफ लाएंगे, फिर अगले फंदे को सीधा। तो हमने तीन से तीन फंदे बना लिए। अब इन्हें गिरा देंगे, अगला फंदा सीधा बुनेंगे। अब देखिए फिर एक फंदा लिया, चढ़ाए हुए उनको हम गिरा देंगे, फिर नेक्स्ट फंदा, फिर चढ़ाए हुए उनको गिरा देंगे, फिर अगला फंदा लेंगे। इससे क्या होगा, देखिए फंदे बड़े हो जाएंगे और बुनने में आसानी हो जाएगी। अब एक फंदा सीधा बनाया, उनको अपनी तरफ लिया, फिर इन्हीं तीन फंदों में एक बार और बैक लूप से सीधा फंदा बना लिया। तो तीन से हमने तीन फंदे बना लिए। अब इसे गिरा देंगे, अगला फंदा सीधा, फिर नेक्स्ट तीन फंदे लेंगे, एक लिया, फिर चढ़ाया हुआ फंदा गिराया, फिर नेक्स्ट फंदा लिया, फिर चढ़ाया हुआ फंदा गिराया, नेक्स्ट फंदा लिया, फिर तीनों को एक साथ लेंगे, थोड़ा खींच लेंगे, तीनों को एक साथ लेंगे और बैक लूप से तीनों को एक साथ लेते हुए एक सीधा फंदा, फिर उनको अपनी तरफ करेंगे, फिर तीनों को एक साथ लेते हुए इन्हीं तीनों में फिर एक बार और एक सीधा फंदा। तो तीन से हमने तीन फंदे बना लिए। अब इन्हें गिरा देंगे, लास्ट में दो फंदे बचे हैं तो इन्हें हम सीधा बुनेंगे। तो हमारा दूसरा लाइन ये कंप्लीट हो गया। ये डिज़ाइन का तीसरा लाइन है और रॉन्ग साइड। तो अब ध्यान दीजिएगा, पहले फंदे को हम स्लिप कर लेंगे। अब ये जो एक फंदा हमने बीच में बनाया था, इस फंदे के दोनों तरफ हमें जाली देना है। तो ऊन को चढ़ाकर वापस अपनी तरफ लाएंगे, फिर इस फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे, फिर नेक्स्ट ऊन को चढ़ाकर वापस अपनी तरफ लाएंगे और ये जो डिज़ाइन के तीन फंदे थे इन तीनों को हम उल्टा बुन लेंगे। तो ये हमने उल्टा बुन लिया। अब फिर ये सिंगल फंदा हमारा आ गया। तो अब इसके दोनों तरफ हमें जाली देना है, तो ऊन को चढ़ाकर आप पर अपनी तरफ लाएंगे, इस फंदे को उल्टा बुनेंगे, फिर नेक्स्ट ऊन चढ़ाकर अपनी तरफ लाएंगे। अब जो ये तीन फंदे डिज़ाइन के थे इन तीनों को हम उल्टा बुन लेंगे। ऐसे ही हमें जो सिंगल फंदा है उसके दोनों तरफ हमें जाली देना है। उनको घुमाकर अपनी तरफ लाए, उल्टा बुना, फिर ऊन घुमाकर अपनी तरफ लाए, फिर डिज़ाइन के तीनों फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे।
और देखिए ये एक फंदा है सिंगल। फिर उनको घुमाकर अपनी तरफ लाएंगे, उल्टा बुनेंगे, फिर उन घुमाकर अपनी तरफ लाएंगे और लास्ट फंदा इसे उल्टा बुन लेंगे। तो इस तरह हमारा तीसरा डिज़ाइन, तीसरा लाइन कंप्लीट होता है। अब हम वापस आ जाते हैं सामने की तरफ और ये डिज़ाइन का चौथा लाइन है। तो तीन फंदे लेंगे, एक सिलाई जो चढ़ाया हुआ फंदा है उसे हम उतार देंगे, दूसरे फंदे को लेंगे, फिर चढ़ाए हुए फंदे को गिरा देंगे। अब तीसरे फंदे को, अब तीनों फंदों को लेंगे और एक साथ लेते हुए तीन फंदे बनाएंगे, उन अपनी ओर लिया, फिर इसी में बैक लूप से एक और सीधा फंदा, तो तीन से हमने तीन फंदे बढ़ा दिए। और डिज़ाइन का जो बीच वाला फंदा था उसे हम उल्टा बुन लेंगे। अब फिर तीन फंदे लेंगे, चढ़ाए हुए फंदे को गिरा देंगे, दूसरा लिया, फिर चढ़ाए हुए फंदे को गिरा लेंगे, फिर तीसरा फंदा लिया, तीनों को एक साथ लेंगे और बैक लूप से एक सीधा फंदा बनाएंगे, उनको अपनी ओर करेंगे, फिर इन्हीं तीनों में एक और सीधा फंदा। तो देखिए अब डिज़ाइन दो डिज़ाइन के बीच में पड़ेगा। फिर बीच वाला डिज़ाइन का बीच वाला फंदा इसे सीधा बुन लेंगे, फिर तीन फंदे लेंगे, एक लिया गिराया, फिर एक लिया, फिर फंदे को गिरा दिया, तीसरा लिया, तीनों को एक साथ लेंगे और एक साथ लेते हुए बैक लूप से तीन फंदे बना लेंगे। इस तरह हमारा डिज़ाइन बनता चला जाएगा। तीन फंदे को दूसरा फंदा गिराया, फिर अगला फंदा लिया, फिर गिराया, फिर तीसरा फंदा, तीनों को एक साथ लेंगे और बैक लूप से तीन फंदे बना लेंगे। एक उनको अपनी ओर किया, फिर इन्हीं तीनों में एक और फंदा। तो इस तरह ये चौथा फंदा कंप्लीट होता है, चौथा लाइन कंप्लीट होता है। तो देखिए फ्रेंड, डिज़ाइन हमारा कंप्लीट हो गया। चार लाइन का ये रिपीटेड डिज़ाइन है। अगले लाइन में डिज़ाइन दो डिज़ाइन के बीच में बनेगा और एक खूबसूरत सा पैटर्न बनता चला जाएगा। तो देखिए फ्रेंड, सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा। बनाना बहुत ही आसान है और देखिए कितना खूबसूरत डिज़ाइन है ये। तो फ्रेंड्स, डिज़ाइन आपके सामने है, आशा है आपको पसंद आया होगा। तो यदि आपको मेरा डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर कीजिए। Thanks for watching.